दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आपका आज हम लोग डिस्कस करेंगे सामाजिक विज्ञान में जो सवाल jac board में दिए गए हैं मॉडल सेट के रूप में, उस पर डिस्कस करते हैं। तो देखिए आगे बढ़ते हैं, क्या आता है हमारा पहला सवाल। पहला सवाल क्या कह रहा है कि राष्ट्रवाद में एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में रहने वाली जनता इसमें से किसके द्वारा जुड़ी होती है? तो किसके द्वारा जुड़ी होती है? तो आपका ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। जर्मनी के एकीकरण में प्रमुख भूमिका निभाने वाले बिस्मार्क कहाँ के चांसलर थे? तो ये कहाँ के चांसलर थे? ऑप्शन नंबर आपके सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। अगला सवाल क्या कह रहा है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किस किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो किस किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? ऑप्शन नंबर बी, बारदोली आंदोलन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल क्या कह रहा है, साइमन कमीशन भारत क्यों आया? तो इसका भारत क्यों आया था, चौथा नंबर का का आंसर हो जाएगा। चौथा नंबर है ए, भारत में संवैधानिक व्यवस्था की जांच करने के लिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, पांचवा नंबर सवाल क्या कह रहा है कि प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो क्या होगा, पांचवा नंबर बी होगा, रेशम का, रेशम मार्ग से। ठीक है, आगे आते हैं। छठा नंबर है, गाड़ियों के उत्पादन के लिए असेंबली लाइन का प्रयोग अमेरिका में सबसे पहले किसने किया? तो ये किसने किया था? ये आपका सही जवाब होगा छः नंबर का डी, हेनरी फोर्ड। ठीक है, आगे आते हैं। सातवां नंबर क्या कह रहा है कि सातवां नंबर है कि डॉन ऑफ द सेंचुरी नामक चित्र में किसका महिमा मंडन है? तो किसका है? ऑप्शन नंबर सी, औद्योगिकरण। आगे आते हैं, ये क्या है, स्पिनिंग जेनी मशीन ने किस प्रक्रिया में वृद्धि की? तो सात नंबर, आठवां नंबर है, ये प्रक्रिया हो जाएगी ए, कताई में। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर हमारे कि भारत में पहला प्रिंटिंग प्रेस किसके द्वारा लाया गया? तो किसके द्वारा लाया गया? नौवां नंबर, तो ऑप्शन नंबर बी, पुर्तगालियों द्वारा। ठीक है, अगला सवाल क्या कर रहा है कि गैली क्या है? तो गैली क्या था? दस number A, option number A आपका सही जवाब होगा, धातुई फ्रेम। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला सवाल क्या है, यदि सरकार के विभिन्न अंगों विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच क्या है, सत्ता का बंटवारा रहता है तो उसे सत्ता का डैश कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? ग्यारह का ए हो जाएगा, क्षैतिज। नेक्स्ट आते हैं अगले सवाल की ओर। भारतीय संघ में इस समय है, तो भारतीय संघ में इस समय कितने राज्य कितने केंद्र शासित प्रदेश है? बारह का बी हो जाएगा। ठीक है, आगे आते हैं। तेरह नंबर क्या है? मैक्सिको ओलंपिक की कहानी किस आंदोलन से संबंधित है? तो तेरह नंबर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, नागरिक अधिकार आंदोलन से। आगे आते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका सही जवाब। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, बामसेफ निम्न में से किसका संगठन है? तो किसका संगठन था बामसेफ? तो सरकारी कर्मचारियों को। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे आते हैं कि भारत में राजनीतिक दलों की मान्यता कौन देता है? तो भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता चुनाव आयोग देता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं सत्रह नंबर क्या कह रहा है? सत्रह नंबर सवाल है कि लोकतांत्रिक सरकार होती है तो कैसी होती है? तो ये उपरोक्त सभी होती है, सभी तरह की होती है। आगे आते हैं अठारह नंबर क्या है? लोगों को राजनीतिक सुधार लागू करने में और सशक्त बनाने में वाला कौन सा अधिनियम श्रेष्ठतम है? तो कौन सा अधिनियम श्रेष्ठतम है? अठारह का सूचना का अधिकार। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर क्या है? निम्न में से किस राजनीतिक संस्था में महिलाओं की सीटें आरक्षित है? तो किसमें आरक्षित है? उन्नीस नंबर सी पंचायती राज में। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। बीस नंबर क्या है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो ये किसने किया था? तो Medha Patkar, option number B सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये क्या सवाल है कि इक्कीस नंबर क्या कह रहा है कि समाप्यता के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? तो एक कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन नंबर ए दो प्रकार के होते हैं। अगला है किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है? तो किस राज्य में नहीं पाई जाती है? तो ये राजस्थान हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगी। आगे आते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। देखिए भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक हैं, तो कौन से कारक हैं? तो ये उपरोक्त सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे आते हैं, क्या कह रहा है कि बहुउद्देश्य परियोजना का कौन सा लाभ है? तो सभी लाभ होते हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। पच्चीस नंबर आते हैं, पच्चीस नंबर सवाल क्या है कि चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला आदि किस तरह की फसलें हैं? तो ये किस तरह की फसलें हैं? तो ये रोपण फसलें, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। आगे आते हैं कि भारत में धान की खेती मुख्य रूप से किस फसल ऋतु में उगाई जाती है? छब्बीस नंबर, धान की फसल किस फसल को उगाई जाती है? तो ये होता है ऑप्शन नंबर ए, खरीफ फसल।
अगला है, निम्नांकित कोयले की खानों में से कौन झारखंड राज्य में है? तो ये कौन सा झारखंड राज्य में है? ऑप्शन नंबर बी बोकारो। आगे बढ़ते हैं, अट्ठाईस नंबर क्या कह रहा है? अट्ठाईस नंबर है, निम्नांकित में से कौन एक आधारभूत उद्योग है? तो आधारभूत उद्योग लोहा और इस्पात उद्योग को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे आते हैं, कारखानों द्वारा निष्कासित एक लीटर अपशिष्ट से लगभग कितना गुना जल पर जल दूषित होता है? तो ये कितना गुना हो जाएगा? उनतीस का सी, आठ गुना हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, ये तीस नंबर क्या कह रहा है सवाल कि निम्नांकित में से सड़क परिवहन के बारे में कौन सा कथन असत्य है, यानी कि कौन सा कथन गलत है। ये तो कौन सा गलत है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, इकतीस नंबर क्या कह रहा है, मानव विकास रिपोर्ट देशों की तुलना किस आधार पर करती है? तो किस आधार पर करती है? तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी हो जाएगी। नेक्स्ट आते हैं, इनमें से कौन भावी पीढ़ी के कल्याण को परिभाषित करता है? तो कौन परिभाषित करता है? बत्तीस नंबर है, तो आपका हो जाएगा धारणीय विकास, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, सलमा एक सरकारी अस्पताल में नर्स का कार्य करती है। सलमा किस क्षेत्र की गतिविधि में संलग्न है? तो किस क्षेत्र में होती है? तो तैंतीस नंबर डी संगठित क्षेत्र। आगे आते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। ये चौंतीस नंबर क्या कह रहा है, सेवा क्षेत्र में निम्न सेवा क्षेत्र में इनमें से किस तरह की गतिविधियां शामिल हैं? तो ये किस तरह की गतिविधियां होती है? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा। ये अगला सवाल क्या कर रहा है, निम्न में से कौन वस्तु विनिमय का उदाहरण है? तो कौन उदाहरण होगा? ये हो जाएगा आपका एक गाय के बदले पांच बकरी का सौदा, ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। आते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। छत्तीस नंबर क्या कह रहा है, छत्तीस नंबर है, व्यापारिक बैंक के क्या कार्य है? तो व्यापारिक बैंक से सभी कार्य करते हैं, ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का डैश देशों में उत्पादन पर नियंत्रण होता है। तो कहाँ होता है? तो किसी भी देश में नहीं, एक से अधिक, एक या केवल एक। तो सैंतीस नंबर हो जाएगा एक से अधिक, सी नंबर हो जाएगा। आते हैं अगले सवाल क्या कह रहा है कि फोर्ड मोटर किस देश की कंपनी है? अड़तीस नंबर, फोर्ड मोटर किस देश की कंपनी है? तो ये अमेरिका की है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी सही जवाब। ठीक है, उनचालीस नंबर क्या कह रहा है, हॉलमार्क किस प्रकार की वस्तुओं की गुणवत्ता का प्रमाणक चिन्ह है? तो उनचालीस नंबर क्या हो जाएगा, ये हॉलमार्क होता है ऑप्शन नंबर सी आभूषण के लिए। तो बढ़ते नेक्स्ट सवाल की ओर। हमारा आखिरी सवाल क्या कह रहा है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो किस तिथि को मनाया जाता है? चौबीस दिसंबर को। तो ठीक है दोस्तों, ये रहा आपके चालीस सवाल जो सारे important सवाल है। आप अपने exam की तैयारी बेहतर तरीका से कर सकते हैं।